नमस्ता दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने यूटीब चैनल स्टॉक मार्केट टोड़े पे आज की इस टॉपिक में हम देखने वाले हैं कि कौन से ऐसे शेर से जहां एफाइस का हाइस टिक है जाइस बिल्कुल भी इस वीडियो के बाद में से आप तो उनकी इसमेंट और जाला होने लगी आज की डिट में इंडिया एक हाट फेरेट डेसिनेशन है एक फाइस की इसमेंट के लिए वह इंटरस्टिंग वीडियो गाइस जहां पर उमीद करता हूँ कि काफी लोगों को यह चीज़ पता होगी इनको बता है वो इस वीडियो जानके जहां पर एक बार में यह लगया कि यह कंपनी हिंदुस्तानी है भी कि नहीं इंडियन कंप्रीज है या नहीं क्योंकि हम यह वानते हैं कि जिसके पास 51% के शेर होते हैं वो उसका मालिक होता है पर यहां पर 51% से जालना स्टिक एफाइस के पास हो तो समझ दीजिए यह मालिक कौन हो रहा है कौन ड्राइव करने वाला है जिसके पास equity होती है वो अपने शेर को ड्राइव ज़रूर करता है बड़ी interesting वीडियो को पुरा देखीगा वीडियो पसंद आए तो like करके ही आगे बढ़ेगा guys क्योंकि ऐसे content बड़ी मुश्किल से आपके लिए बना आपके लिए detail analysis करेंगे साथ में अपने favorite screener के साथ में चोले देखते हैं कौन-कौन से shares है आइस यह रहे आपके सामने वो 5 shares अगर आप चाहते हैं वीडियो को यहीं छोड़ना आप छोड़ सकते हैं कोगि आपके सामने नाम आ गए हैं बड़े हैरान करतने वाले share है नमबर वन इस HDFC जी हाँ HDFC बैंक नहीं HDFC है 72% holding मतलब मालिक ही FI's है श्रीराम Transport Finance दिगज कंपनी 53% shares है FI's के पास हैं यह भी शाद FI's के हाथ में जा चुकिए Apollo Hospital 52.41% Z Limited सुना है गाईज बड़ा favorite है हमारा entertainer मीडिया का चैनल 52% equity FI's के पास में है और IRB infrastructure यह पहले equity सिर्फ 13% के आसपास भागते ही सितंबर quarter से December quarter 2021 तक के change में यह इतना बड़ा change आया है कि यह 13% से बढ़के 48% होगी है क्योंकि मैं आपको कहा था कि जो budget है budget पूरा पूरा infra specific budget है और हो क्यों ना अगर हम इस देश की तरक्की चाहते हैं हम चाहते कि हमारा देश और दबरस तरीके से क्लों करे तो हमें अपना infra मजबूत करना ही होगा L&T, IRB और बहुत सा ऐसे नाम है इसके ऊपर मैं पहले वीडियो आपको दे चुको हो budget पिक की वीडियो दे चुको हो उस वीडियो को ज़रू देख लीजेगा मेरे चैनल पे मौजूद है चले देखते हैं detailed analysis करने ही कोशिश करते हैं कि क्या ये data सही है इसकी authenticity चेक करने ही कोशिश करते हैं चलते हैं अपने favorite screener के पास में skiner.in में जो बिल्कुल favorite है सबका और free में है guys ये रहा आपके screener सबसे पहले कौन सी कंपनी आती है? सबसे पहले हम लिखते है HDFC देखिए दो है HDFC bank है HDFC life insurance है HDFC asset management कंपनी है HDFC housing development finance corporation जी हाँ हम बात करें housing development finance corporation ये वो कंपनी है जो housing के लिए finance देती है इंडुस्तार में नए घर बनने है, affordable housing बननी है और क्या क्या नहीं होना पैसा कहां से आए HDFC भी उसे बहुत बड़ा role play करता है guys क्या जबर सब्सक्राइब लार्ज cap कंपनी चार लाग 4,36,000 करोड की कंपनी है, शांदार blue chip कंपनी और current price है 2400 रुपे का और इसके अगर book value देखने कोशिश करें book value ध्यान नहीं दी जा रही है फोई बात नहीं EPS 719 का महँए कंपनी इसके EPS महँए ही होगी industry का P जहाँ 26 का है, वहीं stock का P 20 का है, तो मतलब शायद ये company undervalued है, सस्ते भाव पे मिल रही है, आप ये समझ सकते हैं पिछले debt preceding debt को छोड़ दिए, क्योंकि जो finance companies होती है, उन पर debt होता है, ये क्योंकि वो किसी से पैसा लेते हैं, किसी को पैसा देते हैं, सस्ते में पैसा लेते हैं, महेंगे में पैसा लेंड करते हैं, तो ये एक अच्छा parameter हमारा जानने का नहीं हुआ, बढ़ हाँ, अगर पूरे इंडिया में housing finance देती है, it has also a presence in banking, life and general insurance, asset management, venture capital, reality, education, deposits, education loan, क्या का चाहिए आपको, चले देखते हैं कि क्या एक company वाकई FIs के हाथ में जा चुक है, ये देखना बड़ा interesting होगा, और चलते हैं हमारे parameter investors कॉलम पे, कौन, कौन है इसके investors और investors क्या कर रही है, देखिए, या promoter कोन है, promoter FIs ही रिखाई देते हैं, क्योंकि यहाँ पे FIs के पास में 72% की equity हुआ गए तरी पहले भी जो गिर के, सितंबर 2020 के आसपास सात्या थे 70% रह गई थी, बड़ उसके बाद से 71.95, 72.78, 72.22, 71.95 और फिर से 72.14, बदलब 72% की जो equity है, ये maintain है, hold की हुई है FIs द सकार के पास भी थोड़ा सा stake है, पबलिक के पास कहा है, पबलिक के पास 11% की equity कोई बेचना ही नहीं चाता, जिस कंपनी को कोई बेचना नहीं चाता, सोच लीजिए ये कंपनी कितने दिगज कंपनी हो सकती, अगली कंपनी के बारे में बढ़ता है, देखते हैं, दूसरी ऐ कंपनी है, इन्वेस्टर्स की फेवरेट है, यहाँ पर इसके कुछ finance चेक कर लेते हैं, 34,000 क्रोर्स की कंपनी है, अच्छी खासी कंपनी है, 1270 रुपे का इसका भाव भी चल रहा है, 10% का ROC कंपनी जनेट कर रही है, ROE भी कंपनी 12% के आसपर का जनेट कर रही है, कंपनी क 25 का, और कंपनी अभी अभी अविलेबल है, 14 के पीप, मतलब कंपनी शायद सस्ती आपको मिल रही है, finance का काम है, तो यहाँ भी डेट को में यह दो कर सकते हैं, डेटर और क्रेटर्स का तो खेल पूरा-पूरा होने वाला ही है, कंपनी विल्कुल ट्रांसपर फिनेंस पे का कॉल्ड्ट करते हैं इस एकुटी को, प्रमोटर के पास 26% एकुटी है, प्रमोटर ने थोड़ा सा स्टीक बढ़ाया है, और अफाइस थोड़ा सा स्टीक घटाए है, बहुत ने नेलगलीजि बए stimulating इंस्टिक बढ़ाया है, और पॉबिक ने स्टेक घटाए है, तो बिसिक 5000 का market cap है guys बहुत ही बड़ी कमनी है 4550 का आज का rate है stock का PE देखे तो थोड़ा महंगा दिखाई देता है PE के हिसाब से और ROC भी 8% का maintain है ROE थोड़ा सा कम है मैं इसको बहुत ही कम कम हूँ है 3.79% के आसपास में पिछले 5 साल की growth को दिखाई तो 11% के आसपास की growth maintain है और company intrinsic value से बहुत हाई मिल रही है दिखी जहाँ 960 का intrinsic value का भाव है company 5 paid up है और free cash flow दिखाई तो 2008 करोड का free cash flow है पिछले साल 3596 करोड के आसपास का debt था cash equivalent है यहाँ पे 857 करोड के आसपास में और debt to equity point 80 है चलेगा कोई दिखाती है और यह company बहुत ही दिगज कंपनी है hospital change है इसकी यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करें कि यह company के promoters का क्या खेल दिखाए थे किसके हाथों में इसकी बागडोर दिखाए देती है तो बागडोर देखने तो FIs ने अपनी equity को बढ़ाया है promoter ने बेचा FIs ने बढ़ाया 52.43 41% के आसपास में है domestic institutions के पास भी 12% maintain है और सरकार के पास भी थोड़ा सा का माल है public ने इसका माल बेचा है public से निकल रहा है strong hand से strong hand में move कर रहा है almost equity stagnant है तो ये भी company ठीक दिखाई देती है चौथी company कौन सी है याद है चलिए बताते हैं चौथी company है हमारी आपकी favorite yes Zee Limited Zee Limited क्या करती है Zee Limited तो entertainment की दुनिया से है आप सब जानते ही है इसको और अच्छी 80 कंपनी है 25,000 क्रोड की company है और 263 रुपीस का इसमें price भी चल रहा है और ROC 14% का है ROE 8% के आसपास का है वन पेड़ पे शेर है और यहाँ पे अगर debt दिखा जाए तो debt है company के ऊपर 35,500 क्रोड के आसपास का और cash equivalent company के आसपड़ें 1120 क्रोड के मतलब मोटा debt-free company है एक दम debt-free इसके अगर हम investors के उपर जाके देखनी कोशिश करें कि वही किसके पास कितना माल पड़ा हुआ है वो देखने वाली बात है बहुत ही interesting है और यहाँ पे कुछ alarming चीज़े है कुछ interesting चीज़े है promoter के पास जहाँ एक time पे पिछले साल 2019 तक 38% equity हुआ करते ही promoter अपनी सारी equity बेच चुगा है खाली 4% के आसपास equity promoter hold करते है which is very alarming FIs के पास जहाँ 44% के equity हुआ करते ही वो बढ़के हो गई है 52% के आसपास में DIs के पास में 15-16% के आसपास माल होता था वो बढ़के हो गई है 50% के आसपास में असली पैसा असली equity कहां पे है 22% के आसपास पुब्लिक के पास था अभी भी 22% के आसपास ही है तो यहां पे almost जो यह equity है 52 प्लस 20 मोटा मोटा 72 तो 73% यह FIs और DIs के मिलाके यहनी के पास है तो बहुत सारे strong hands के पास में यह company है तो यह company भी काफी फिर्ट हो जाती क्योंकि जील इमिटेट निदूसां का काफी famous channel है जिसके ओपर सब की नज़र रहती है और listed company है तो FIs का strong share हो सकता है अगली company है guys इस कड़ी में बहुत ही शांदर company बहुत ही surprisingly निकल के आ रही है that is IRB infrastructure development guys बहुत ही interesting 15,000 करोड की company 9% का ROC 1% का ROC बिल्कुल खास इसके कुछ results नहीं है बट यह company limelight में क्यों आ रही है क्योंकि limelight में company इसलिए है क्योंकि company का जो basic काम है वो infrastructure development और construction company तो है यह इसके साथ में company का जो extensive experience है वो roads और highways का है और इस segment में वो infrastructure development तो करती करती है उसकी maintenance का काम भी इसके पास रहता maintenance of roads का काम इसके पास रहता है construction का हम यह करती है airport बनाती है real estate का यह काम करती है तो basically company कास काफी अच्छा दंदा है और सरकार की जैसे अभी budget की जो नीती आई है वो सकता है company इसमें benefit हो मेरा कोई इसमें दावा नहीं है but could be a possibility चले देखने कोशिच करते हैं कि investors के point of view से क्या कर रही है क्या गुल्ख ला रही है जहां promoter के पास एक time 57% equity वह गा थी promoter बेच-बेच के 34% पे आ गया promoter से 57 से हो गया 34 पर FIs FIs जो सिर्फ 13% equity hold करते 13% से FIs ने बढ़ा के कर लिया 48% which is very very huge FIs ऐसे ही पैसा नहीं लगा थे किसी चीज़ के अंदर में DIs की बात करे तो DIs ने अपना माल बेचा है तो यहां पे जो equity है वो strong hand से और strong hand में गई बहुत ही aggressive दिखाई देते हैं तो आने वाले 5-7 साल के अंदर है मैं आपको पार बाग कहता हूं कि आने वाले 5-8 साल real estate और infra के हो सकते हैं पूरी possibility मुझे दिखाई देती है जैसा मैं Delhi NCR में रहता हूं मैं आसपास गुमता रहता हूं तो जो construction जो development मुझे अपने आसपास दिखाई देती है जो हम budget नीती को देखे सरकार की जैसा वो इस में सड़के बनाना चाहते है railway network बिशाना चाहते है बहुत सारी चीज़ा नहीं करना चाहते तो यहाँ पर IR भी एक अच्छा कासा role play कर सकता है अपनी चार्ट analysis कीजिए study कीजिए और fundamentals में जाने कुशिश कीजिए उसके बाद decision लीजिएगा विडियो परसन आया हो तो प्लीज लाइक करना ना भूले चैनल को subscribe कर लीजिए बैल लोड़ीज को हिट रखे ताकि ऐसा content आपको daily मिलते रहे मिलते किसे ने इंटरस्टिंग विडियो में तो तो के लिए टेके बावाई जाहिन